गाइज क्या आप अपनी WordPress website को माइग्रेट करने चाहते हैं? तो गाइज अगर आप अपनी वेबसाइट को Hostinger में माइग्रेट करने चाहते हैं या अपना डेटा को ट्रांसफ़र करने चाहते हैं, WordPress को शिफ्ट करने चाहते हैं, तो इस video में गाइज फाइनली मैं आपको बताने वाला हूं कि आपको अपने WordPress website को कैसे करके गाइज आपको यहाँ पे माइग्रेट करना है। तो गाइज यहाँ पे विदाउट डेटा लॉस करके आप अपनी वेबसाइट को यहाँ पे माइग्रेट कर सकते हैं। आपको सिर्फ गाइज यहाँ पे एक या दो या तीन दिन वेट करना होता है और उसके बाद गाइज हमारी WordPress website शिफ्ट हो जाती है। यानी कि गाइज अगर आपकी वेबसाइट यहाँ पे GoDaddy में है और आप आने चाहते हैं गाइज यहाँ पे Hostinger में, तो आप अपनी वेबसाइट को GoDaddy से Hostinger में माइग्रेट कर सकते हैं। वो भी गाइज आपका कोई भी डेटा यहाँ पर लॉस नहीं होगा। हमें यहाँ पर गाइज इन्फॉर्मेशन देनी होती है Hostinger वालों को और वो गाइज मैनुअली वहाँ से हमारी वेबसाइट को ट्रांसफ़र कर देते हैं। तो सबसे पहले गाइज आपको क्या कर देना है कि अपने Hostinger अकाउंट को लॉगिन कर देना है। और गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो आपको वीडियो को यहाँ पर लाइक कर देना है। तो सबसे पहले गाइज आपको क्या करना है कि अपने Hostinger अकाउंट को लॉगिन कर देना है। एंड गाइज जैसे हम यहाँ पे लॉगिन करेंगे तो लॉगिन करने के बाद गाइज हमारे यहाँ पे आ जाता है होस्टिंग। तो गाइज आपको क्या करना है, यहाँ पे मैनेज पे सिंपली क्लिक कर देना है। एंड जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद गाइज सबसे पहले अपनी वेबसाइट को आपको ऐड करना होगा। ऐड करने के लिए गाइज आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे ऐड वेबसाइट। अब हमें यहाँ पे माइग्रेट करने से पहले अपनी वेबसाइट को यहाँ पे ऐड करना होगा, तब जाके हम अपनी वेबसाइट को ट्रांसफ़र कर पाएंगे। तो गाइज आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको अपना डोमेन नेम दे देना है। तो गाइज फॉर एग्जांपल मेरा यहाँ पे डोमेन है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ chandan dot com, ठीक है। यहाँ पे आपका डोमेन हो गया, यहाँ पे चंदन डॉट कॉम कर गाइज मैंने यहाँ पे डोमेन डाल दिया। एंड उसके बाद गाइज यहाँ पे पासवर्ड आप ऑटो जनरेट कर सकते हैं। इस पासवर्ड का गाइज हमें कोई भी लेना देना नहीं है, तो इस पासवर्ड को गाइज आप यहाँ पे ऑटोमेटिक ही जनरेट कर सकते हैं। उसके बाद गाइज आपको ऐड वेबसाइट करना है। एंड जैसे हम यहाँ पे ऐड वेबसाइट करेंगे तो हमारी वेबसाइट गाइज यहाँ पे ऐड हो जाती है। एंड ऐड होने के बाद गाइज हम यहाँ पे हमें यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। तो फॉर एग्जाम्पल गाइज मैंने यहाँ पे अभी वेबसाइट ऐड किया digital U K zero seven dot com. अब जैसे गाइज हम यहाँ पे सेलेक्ट कर देते हैं, तो सेलेक्ट करने के बाद गाइज आपको यहाँ पे डैशबोर्ड पे क्लिक कर देना है। एंड जैसे हम यहाँ पे डैशबोर्ड पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद गाइज आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना होगा, आपको यहाँ पे ढूंढना है माइग्रेट। अब आपको यहाँ पे दिखा दे रहा है गाइज यहाँ पे आके हम वेबसाइट एंड यहाँ पे WordPress है, ऑटो इंस्टॉलर है, इंपोर्ट वेबसाइट है एंड यहाँ पे है migrate website. तो गाइज हमें क्या करना है, अपनी वेबसाइट को माइग्रेट करना है। तो सिंपल से गाइज आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। आप क्लिक करने के बाद गाइज हम यहाँ पे सबसे पहले वेबसाइट को ऐड करेंगे। एंड गाइज आपको यहाँ पे दिखा दे रहा है कि मैनेज माइग्रेट रिक्वेस्ट, तो हमें यहाँ पे ऐड रिक्वेस्ट पे क्लिक करना है, यानी कि हमें Hostinger वालों को रिक्वेस्ट करना है कि हमारी वेबसाइट को आपको माइग्रेट करना है। हम सारे डेटा आपको यहाँ पे देते हैं, यानी कि सारे लॉगिन पासवर्ड आपको देना होगा, यूआरएल आपको देना होगा, हमें यहाँ पे सिर्फ ये सारी चीज़ें देनी है एंड वो मैनुअली हमारी वेबसाइट को माइग्रेट कर देते हैं। तो Hostinger वाले गाइज यहाँ पे काफ़ी अच्छे से हमारी हेल्प कर देते हैं, जबकि कोई अदर कंपनीज हो, चाहे GoDaddy हो, बिगरॉक हो, या यहाँ पे होस्ट गेटर हो, कोई भी यहाँ पे माइग्रेट नहीं करता है, हमें मैनुअली करना होता है। तो Hostinger वाले गाइज यहाँ पे मैनुअली हमारी वेबसाइट को माइग्रेट कर देते हैं। तो हमें क्या करना है गाइज, यहाँ पे सबसे पहले आपको ये भी देखना है कि अगर आपके पास WordPress का लॉगिन एंड पासवर्ड है तो गाइज आपको यहाँ पे WordPress पे जाना है। एंड अगर आपके पास WordPress का एक्सेस नहीं है तो आपको गाइज यहाँ पे सिंपल सी पैनल पे चले जाना है। तो गाइज मैं यहाँ पे दोनों मेथड से आपको बताऊंगा। पहले गाइज हम जाते हैं यहाँ पे WordPress पे। तो WordPress पे जाने के बाद गाइज आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है जिस डोमेन को, जिस वेबसाइट को हम यहाँ पे अभी क्या किया हमने ऐड किया, उसको गाइज आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। यानी कि जिसे हमें क्या करना है, माइग्रेट करना है, ट्रांसफ़र करना है, वो आपको गाइज यहाँ पर सेलेक्ट कर देना है। तो फॉर एग्जांपल गाइज मैंने आपको बताया कि मैंने यहाँ पे माइग्रेट करना है मुझे यहाँ पे digital U K zero seven dot com. अब मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर दिया। अब सेलेक्ट करने के बाद गाइज यहाँ पे URL है, तो URL के लिए आप गाइज आपको क्या करना है, मैं यहाँ से इतना इसे आपको उठा देना है, ठीक है। तो यहाँ से आपको ये उठाकर यहाँ पे ये आपको रिमूव कर देना है, ठीक है। उसके बाद है डब्ल्यू पी एडमिन। तो डब्ल्यू पी एडमिन के लिए गाइज आपको क्या करना है, यहाँ से आपको पूरा कॉपी कर देना है एंड कॉपी करने के बाद गाइज आपको यहाँ पे डाल देना है। आप चाहे तो गाइज यहाँ पे इतना इसे डाल सकते हैं, इसे यहाँ से रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। ऐसे करके आप ये डाल देना है। अब ये डालने के बाद गाइज आपको यहाँ पे है WordPress यूज़र नेम। गाइज हम जब अपने WordPress को अपने WordPress के डैशबोर्ड में आते हैं तो हमें सबसे पहले यहाँ पे यूज़र नेम एंड यहाँ पे पासवर्ड देना होता है। तो जो भी गाइज आपका यूज़र नेम है एंड यहाँ पे जो पासवर्ड है वो गाइज आपको यहाँ पे सिंपली डाल देना है। यूज़र नेम आपको डालना है, यहाँ पे जो यूज़र नेम हम डालते हैं लॉगिन के लिए वो आपको डालना है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे है पासवर्ड, तो गाइज आपको यहाँ पे पासवर्ड डाल देना है, ठीक है। जो भी ये पासवर्ड आपको हम यहाँ पे डालते हैं लॉगिन करते टाइम WordPress को, वो पासवर्ड गाइज आपको यहाँ पे डाल देना है। अब लॉगिन एंड पासवर्ड डालने के बाद गाइज यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है जहाँ पे भी आपका डोमेन है, यानी कि जहाँ पे भी आपका क्या है डोमेन पॉइंट है पहले होस्टिंग में, वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर देना है। अगर आपका होस्टिंग यहाँ पे गोडैडी में है तो आपको गोडैडी सेलेक्ट करना है, साइट ग्राउंड है तो साइट ग्राउंड में करना है, होस्ट गेटर है तो होस्ट गेटर में करना है, जो भी है। अगर आपका अदर है, किसी और कंपनी में है तो आपको यहाँ पे अदर कर देना है एंड यहाँ पे गाइज आपको उस कंपनी का नाम दे देना है। तो फॉर एग्जाम्पल गाइज मेरा यहाँ पे है गोडैडी में, तो गाइज मैं यहाँ पे गोडैडी सेलेक्ट कर देता हूँ। उसके बाद गाइज आपको यहाँ पे ऐड रिक्वेस्ट कर देना है। अब जैसे हम यहाँ पे ऐड रिक्वेस्ट करेंगे तो हमारे रिक्वेस्ट यहाँ पे गाइज Hostinger वालों को चले जाएगी। आपको दो या तीन दिन वेट करना होगा और वेट करने के बाद गाइज हमारी वेबसाइट यहाँ पे माइग्रेट हो जाती है। और गाइज जब हमारी वेबसाइट यहाँ पे माइग्रेट हो जाती है, कंप्लीट माइग्रेट हो जाती है, उसके बाद गाइज आपको नेम सर्वर को चेंज करना होगा। आपको यहाँ पे Hostinger का जो नेम सर्वर है उसको गाइज आपको डालना होगा जहाँ पे भी आपका डोमेन होगा। अगर गोडैडी में है तो गोडैडी में जाके आपको नेम सर्वर को चेंज करना है। उससे पहले आपको नेम सर्वर चेंज नहीं करना है। अगर आप नेम सर्वर चेंज करोगे तो Hostinger वालों को कोई भी एक्सेस नहीं मिलेगा आपके वेबसाइट का। तो हमें सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पे Hostinger में डोमेन को ऐड कर देना है, उसके बाद यहाँ पे माइग्रेट कर देना है। और गाइज अगर आपके पास यहाँ पे WordPress का लॉगिन पासवर्ड नहीं है तो आप यहाँ पे सी पैनल से भी कर सकते हैं। तो आपको सेलेक्ट करना है यहाँ पे सी पैनल एंड यहाँ पे आपको डोमेन को सेलेक्ट कर देना है।
तो मुझे गाइज यहाँ पे करना है digital UK07.com and guys हम यहाँ पे सी पैनल का आपको यूआरएल डाल देना है। जैसे गाइज मैंने अभी यहाँ पे डाला WordPress का। और गाइज अगर हमें यहाँ पे होस्टिंग को लॉगिन करना है तो आपको होस्टिंग का यहाँ पे लॉगिन डाल देना है। अगर मान लो हमारे यहाँ पे होस्टिंग है गोडैडी में, तो आपको क्या करना है गाइज, जो भी यहाँ पे गोडैडी का होस्टिंग का आपका यहाँ पे लिंक होगा उसको गाइज आपको डाल देना है। तो फॉर एग्जांपल गाइज मैं यहाँ पे जाता हूँ गोडैडी में एंड गोडैडी में जाने के बाद गाइज आपको क्या करना है, अपने होस्टिंग का यहाँ पे यूआरएल दे देना है। तो मैं यहाँ पे जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा एंड क्लिक करने के बाद गाइज फॉर एग्जांपल मेरा यहाँ पे लिंक है, यानी कि आपकी वेबसाइट जिसमें है, जिस होस्टिंग में है, उसका आपको यहाँ पे नाम दे देना है, यानी कि यूआरएल दे देना है। तो गाइज मैं यहाँ पे इतना दे देता हूँ, ठीक है, ये मेरा यूआरएल हो गया। एंड गाइज आपको क्या करना है, यहाँ पे जाके आपको यूआरएल डाल देना है। उसके बाद आपको यूज़र नेम डालना है, आपने अपने होस्टिंग का जो भी आपका जिसमें आपकी वेबसाइट है उसका आपको यहाँ पे यूज़र नेम एंड यहाँ पे पासवर्ड डाल देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है जिसमें भी है, गोडैडी है तो GoDaddy, SiteGround and Bluehost में है तो ब्लू होस्ट, होस्ट गेटर में तो होस्ट गेटर ही आपको सेलेक्ट करना है। एंड उसके बाद आपको यहाँ पे ऐड रिक्वेस्ट पे गाइस क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे ऐड रिक्वेस्ट क्लिक करने के बाद गाइस हमारी वेबसाइट को माइग्रेट करने के लिए Hostinger वालों के पास रिक्वेस्ट चले जाएगी, वो दो या तीन दिन के बाद यहाँ पे प्रोसेस में रहेगा। उसके बाद हमारी वेबसाइट गाइस माइग्रेट हो जाएगी। और होने के बाद आपको मैंने बताया आपको कि आपको नेम सर्वर चेंज करना है। अब आपको यहाँ पे Hostinger पे क्या करना है, आपको होम पे क्लिक करना है एंड मैनेज पे जाना है। एंड मैनेज पे जाने के बाद गाइज आपको यहाँ पे दिखा दे रहा है Hostinger नेम सर्वर, इसको आपको डाल देना है जहाँ पे भी गाइज आपका डोमेन है। उससे जब तक माइग्रेट रिक्वेस्ट कंप्लीट नहीं होती है उससे पहले गाइज आपको नेम सर्वर को बिल्कुल भी नहीं छेड़ना है। अगर आप वहाँ से नेम सर्वर पहले ही चेंज कर दोगे तो Hostinger वालों को आपकी वेबसाइट को एक्सेस करने में कोई भी वहाँ पे डाटा नहीं मिलेगा। तो हमें क्या करना है गाइज, हमें सबसे पहले अपनी वेबसाइट को ऐड करना है और यहाँ पे वेबसाइट को माइग्रेट करने के लिए रिक्वेस्ट कर देनी है। और जब वेबसाइट यहाँ पे माइग्रेट हो जाएगी उसके बाद आपको यहाँ पे नेम सर्वर को गाइज चेंज कर देना है, यानी कि आपको इस नेम सर्वर को उठाना है, यहाँ से कॉपी करना है एंड यहाँ पे जहाँ पे भी आपका डोमेन है वहाँ पे गाइज आपको इस नेम सर्वर को डाल देना है। तो I hope कि गाइज आप लोगों के समझ में आ गया होगा कि कैसे करके गाइज हमें यहाँ पे अपने वेबसाइट को माइग्रेट करना है, वो भी गाइज विदाउट डेटा लॉस के। तो स्टेप बाय स्टेप गाइज मैंने बता दिया आपको, आपको मैंने WordPress का डिटेल्स डाल के भी बता दिया एंड यहाँ पे सी पैनल का डिटेल डाल के भी आपको बता दिया है। तो गाइज आप लोगों के समझ में अच्छे से आ गया होगा कि कैसे ही करके हमें अपने WordPress website को माइग्रेट करना है। तो गाइज अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप हमें यहाँ पे कमेंट कर सकते हैं एंड डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे जाके भी गाइज आप मैसेज कर सकते हैं।
वहाँ पे गाइज मैं काफ़ी लोगों की हेल्प कर रहा हूँ। एंड गाइज जब जब मुझे टाइम मिलता है तो मैं वहाँ पे सभी लोगों को रिप्लाई एंड लोगों के पासवर्ड तक मांग के गाइज मैं यहाँ पे सबका वहाँ पे हेल्प करता हूँ। तो गाइज अगर आपका website migrate नहीं होते तो आप हमें डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे जाके गाइज मैसेज कर सकते हैं। तो गाइज अगर आपको यहाँ पे वीडियो पसंद आती तो आपको वीडियो को लाइक कर देना है एंड गाइज आपको साथ ही साथ यहाँ पे हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना है। सो गाइज फिर मिलेंगे हम एक और नेक्स्ट video में, तब तक के लिए गाइज आपको अपना ध्यान रखना है। जय हिंद, वंदे मातरम।